नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया सैनी आप सभी का अपने चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपको मेरे चैनल पर आपके हर कंपटीशन से रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड कराई जाती हैं, चाहे वो आपका कोई भी कंपटीशन हो, ऐसे, पोयम, स्लोगन या कोई भी इम्पोर्टेंट कंपटीशन हो, उससे रिलेटेड आपको वीडियोस पहले ही हमारे चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाती हैं। तो ये जो चैनल है ये आपके हर कंपटीशन के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो आज भी मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर अपनी वीडियो लेकर आई हूँ। I hope आपके लिए जो वीडियो है वो बहुत ही बेनिफिशियल होगी दोस्तों। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर मुझे अपना सपोर्ट दें, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट से ही मैं कुछ बेहतर कर सकती हूँ। आप लोगों के सपोर्ट के बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है शराब वर्जित बिहार हर्षित। ये टॉपिक है, इसके ऊपर आप इसे निबंध के रूप में भी लिख सकते हैं और अगर आप भाषण प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं तो उसके उपलक्ष्य में भी इसको बोल सकते हैं। दोनों ही तरह में ये जो वीडियो है वो बहुत ही अच्छी जाने वाली है, बहुत ही बेनिफिशियल होगी और आप वाकई ही कोई ना कोई पुरस्कार जरूर जीतेंगे। दूसरी बात, आपको मैं इसी टॉपिक पर, इसी शीर्षक पर, इसी विषय पर एक और वीडियो प्रोवाइड करा दूंगी इस वीडियो के बाद। तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं वो आपके पास आ जाए और आप उसे देखकर, दोनों ऐसे को देखकर अच्छे से अच्छा निबंध लिख पाएँ, अच्छे से अच्छा भाषण दे पाएँ। तो देखिए प्यारे बच्चों, सबसे पहले जब हम अपने निबंध की या भाषण की शुरुआत करते हैं तो अगर इस तरीके से शुरुआत करें, शुरू में दो शब्दों से अगर उसका स्टार्टिंग बहुत ही बेहतरीन तरीके से करें तो उसका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। तो किस तरीके से आप शुरुआत करें? जन जन तक यह पैगाम पहुंचाएं, जन जन तक यह पैगाम पहुंचाए, बिहार को शराब वर्जित राज्य बनाए, बिहार को शराब वर्जित राज्य बनाए। नशे की मार से आज पूरा भारत जकड़ा हुआ है। युवा से लेकर बुजुर्ग, पुरुषों से लेकर महिलाएं, जो भी देखो नशे की आदत में लिप्त है। अगर इन व्यक्तियों से पूछा जाए आप नशा क्यों करते हैं, तो सामान्यतः जवाब मिलता है कि हम अपना हम बहुत दुखी हैं और अपनी पीड़ा को भुलाने हेतु हम नशा या शराब को पीते हैं। यहाँ कूली पिक्चर, अगर आप कुछ ऐसे एग्जाम्पल अपने निबंध में या भाषण में दे पाए जो रियल लाइफ से जुड़े हुए हों, तो आपका जो निबंध है वो बहुत ही अच्छा बन जाता है। तो देखिए मैंने क्या लिखा है इससे रिलेट करते हुए, यहाँ कूली पिक्चर का प्रसिद्ध गाना, मुझे पीने का शौक नहीं, पीता हूँ गम भुलाने को, बिल्कुल सटी, सटीक बैठता है। तो आप सबने भी ये गाना सुना होगा कि मुझे पीने का शौक नहीं, मैं तो पीता हूँ गम भुलाने को। तो ये अगर आप अपने एस्से में कोट कर देंगे, क्योंकि ये बहुत ही पॉपुलर लाइंस हैं, ठीक है, तो ये बिल्कुल सटीक बैठता है। लेकिन ज़रा सोचिए, क्या नशा करने से सब दुख भुलाए जा सकते थे होते तो आज विश्व में कोई भी दुखी ना होता। किसी भी राष्ट्र या राज्य की जनता ही यहाँ की सबसे बड़ी पूंजी और ताकत है, और यदि यही जनता अंधकार की ओर उन्मुख हो जाएगी, यदि यही जनता अंधकार की ओर उन्मुख हो जाएगी तो भला उस राज्य की उन्नति तो मात्र एक स्वप्न बनकर रह जाएगी। स्वप्न का मतलब होता है बच्चों सपना बनकर रह जाएगी। तो इस तरीके से आप लिखेंगे। इसके बाद बीच में आप एक कोटेशन डालेंगे, जन जन को जिसने पहुंचाया नुकसान, जन जन को जिसने पहुंचाया नुकसान, शराब है उस जहर का नाम, शराब है दोस्तों उस जहर का नाम। वर्तमान समय में युवा वर्ग शराब का सेवन करने को अपना आधुनिकीकरण समझता है। मतलब यदि आज हम शराब पीते हैं तो सोचते हैं हम बहुत मॉडर्न बन चुके हैं, हम तो मॉडर्न हैं इसलिए हम ड्रिंक कर रहे हैं, लेकिन जिससे वह अपने भविष्य को अंधकार में झोंक रहा है। यह स्थिति देखकर मेरे हृदय में चंद पंक्तियां आती हैं कि थोड़ी सी पी शराब, थोड़ी सी उछाल दी, कुछ इस तरह, कुछ इस तरह से हमने अपनी जवानी निकाल दी, अपनी जवानी निकाल दी। तो प्यारे बच्चों, इस तरीके से ही आपको निबंध लिखते रहना है और भाषण बोलते रहना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको सबसे बेहतरीन ऐसे मिलते हैं। शराब को अपने राज्य से जड़ से उखाड़ने के लिए बिहार में शराब वर्जित बिहार हर्षित अभियान शुरू किया गया, जो कि शराबबंदी के लिए महत्वपूर्ण अभियान है। सरकार सरकार के इस प्रयास का सहयोग हम सभी को तत्परता से करना चाहिए, जिससे कि हमारे आस पड़ोस और परिवार में खुशहाली आए और हम सब खुशियों से भरा जीवन जी सकें। शराब पीने से व्यक्ति अपनी गलत आदतों को बढ़ावा दे रहा है, जिससे आने वाली पीढ़ी भी इस नशे में लिप्त होती जा रही है। अब आने वाली पीढ़ी कैसे लिप्त हो रही है? अब देखिए, कोई परिवार है, यदि उसमें पिता हमारे शराब पीते हैं तो बच्चा है जो वो उन्हें देखता है, और बच्चा सिखाने से इतना नहीं सीखता जितना देख कर सीखता है। वो देखता है, अरे ये तो शराब पी रहे हैं, क्या चीज़ पी रहे हैं, मैं भी पी के देखता हूँ। तो इस तरीके से जो आने वाली पीढ़ी है वो भी बिगड़ रही है, वो भी शराब में अपने आप को झोंक रही है। तो ये लाइन यहाँ पर इसलिए लिखी गई है।
अतः अंत में हम कह सकते हैं, यदि हमें भारत को व बिहार राज्य को नशा मुक्त बनाना है तो इसके लिए हर व्यक्ति को जागरूक होना पड़ेगा तथा मिलकर इस बुराई को जड़ से मिटाना होगा। नशा करना किसी समस्या का समाधान नहीं है, बल्कि हर समस्या की जड़ हो सकता है। यदि हम सब मिलकर यह संकल्प लें कि शराब वर्जित अभियान का पालन सच्ची निष्ठा से करें तो तभी बिहार हर्षित हो पाएगा और बिहार हर्षित होगा तभी पूरा राष्ट्र हर्षित हो पाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप अंत करेंगे। लास्ट में एंडिंग में आप एक कोटेशन बोलकर अपने भाषण का या अपने निबंध का अंत कर सकते हैं। देखिए कैसे, शराब विष की छोड़कर कर लीजो धर्म ध्यान, वरना फिर पछताओगे दोस्तों, वरना फिर पछताओगे, हो ना सकेगा कल्याण, हो ना सकेगा कल्याण। तो दोस्तों ये आपका बेहतरीन ऐसे था। मुझे उम्मीद है कि आपको ये निबंध बहुत अच्छा लगा होगा और आगे भी मैं इसके ऊपर, इसी विषय के ऊपर एक दो वीडियोस आपको और अच्छी सी प्रोवाइड करा दूंगी, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे भी आपके जो प्रतियोगिता होती है उसके लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको अपने विषय के लिए कहीं भी भटकना ना पड़े। आपको सभी अच्छे से अच्छा मटेरियल यहाँ दिया जाता है, तो अपना सपोर्ट ऐसे ही मुझ पर बनाए रखें। तब तक के लिए मैं ईश्वर से ये प्रार्थना करती हूँ कि आप अपने प्रतियोगिता में प्रथम आए और हमें कमेंट कर कर बताएं आपको जो भी प्राइज़ मिलता है, क्योंकि बहुत खुशी होती है। तो तब तक के लिए thank you so much, all the best for your competition, bye bye.